हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie express. आज यहाँ डिस्कस करने वाले हैं कि Jugjugg Jeeyo किस तरीके का रिस्पांस लेके आ रही है बॉक्स ऑफिस पे। और देखो, एक चीज़ क्लियर हो गई है, कोई भी एक ऐसी मूवी आएगी जो कॉमिक होगी, जो थिएटर्स के अंदर किसी भी एज ग्रुप को भाएगी, साथ ही साथ में फैमिलीज़ को खींच के आ पाएगी, वो मूवी बॉक्स ऑफिस पे ज़रूर चलेगी। इसका सबसे बड़ा उदाहरण था भूल भुलैया 2। एक्सट्रीम नेगेटिविटी के अंदर वो मूवी रिलीज़ हुई जब बॉलीवुड थोड़े डोलडम्स में था सो टू से, और उस मूवी ने करीबन एक सौ one one eighty two crore rupees का बिजनेस किया नेट लेवल के ऊपर। तो काफ़ी बड़ा बिजनेस है ये, और एक जो न्यू कमर ही बोल सकते हैं कार्तिक आर्यन को, उसने किया। अब एक और मूवी आई है जो बहुत हद तक लोगों को एक फैमिली मूवी लग रही है, थोड़ा गुदगुदा रही है, थोड़े लेसन्स दे रही है, थोड़ा इमोशनल कर रही है। मैंने भी अपने रिव्यू में बोला था कि ये अपर क्लास की एक इस तरीके की मूवी है, उनके अलग तरीके के इश्यूज़ होते हैं, बट इस तरीके के लोग हिंदुस्तान में बहुत सारे हैं। तो उनके अगर वर्ल्ड के अंदर हम जाएं और उनके शूज़ के अंदर हम स्टेप इन करें, और एक जो बॉलीवुड किसी ज़माने में हमें दिखाया जाता था, ग्रैंडियोर होता था उसके अंदर, अमीर अमीर लोग होते थे, फॉरेन लोकेशंस होती थी, एट the same time बड़ी बड़ी शादियाँ होती थी जो हमें यहाँ पर पंजाबी फैमिलीज़ होती थी। ये सारी चीज़ें अगर आपको यहाँ पर देखनी है तो Jugjugg Jeeyo आपको एक राइट लेसन भी देती है, फैमिली बॉन्डिंग भी दिखाती है, शादी के नए मायने भी बताती है। ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलता है यहाँ पर। अब इसका पहले दिन का जो रिस्पॉन्स था करीबन था साढ़े नौ करोड़ रुपए, और Day 2 के अंदर भी साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए के आसपास ये कलेक्ट करेगी, which means कि दो दिन का कलेक्शन होगा ट्वेंटी वन करोड़, और जो संडे की प्रोडिक्शन आ रही है वो आ रही है करीबन थर्टीन करोड़ रुपीज़ की। तो ट्वेंटी वन प्लस थर्टीन अपने आप कर लो तो करीबन थर्टी फोर करोड़ रुपीज़ के आसपास इसका वीकेंड कलेक्शन हो सकता है, which is decent. I would not say it is great, which is decent. और ये मूवी ज़्यादा महंगी नहीं बनी है, ये मूवी करीबन सिक्सटी सिक्सटी फाइव करोड़ रुपीज़ में बनी है, तो ये मूवी हिट तो हो ही जाएगी, which brings hope for Hindi cinema कि अगर आप वो चीज़ें बनाओगे जो जनता जनार्दन को देखनी है तो वो ज़रूर अप्रिशिएट होंगी। पैरेलली ब्रह्मास्त्र ले लीजिए, शमशेरा ले लीजिए, पठान ले लीजिए, ये सब के ट्रेलर्स भी काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट करें हैं। हिंदी सिनेमा की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ क्योंकि हिंदी सिनेमा के पास थोड़ा सा कलंक लग गया था सोटू से और कुछ भी अप्रिशिएट नहीं हो रहा था, राइटफुली सो, क्योंकि वो थोड़ा सा रिलैक्स थे। और मैंने हमेशा से अपने वीडियो में बोला है कि अगर साउथ से हम कुछ सीख सकते हैं और अपनी मूवीज़ को इम्प्रूव कर सकते हैं, अमेलगमेशन हो सकती है, साउथ और हिंदी एक्टर्स मिलजुल के काम कर सकते हैं, वही सब चीज़ें हो रहा है, एक दूसरे से सीख रहे हैं, जिससे हिंदी सिनेमा और वर्ल्ड सिनेमा में हमारी पहचान बन रही है, इंडियन सिनेमा बड़ा बन रहा है, बहुत से अमेलगमेशन हो रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है। बिज़नेस के ऊपर वापस आएँ, तो बहुत ग्रेट बिजनेस नहीं है, बट 35 करोड़ रुपीज़ का weekend business will be considered as a good business. और नेक्स्ट वीकेंड में जब और रिलीजेस होंगी तब तक ये ठीक ठाक रिकवरी कर चुकी होगी। बहुत बड़ी हिट तो नहीं होगी, but at least nobody will be at losses and people will make some money for sure in this movie. बाकी आपको कैसी लगी अगर आपने ये मूवी देखी तो ज़रूर बताना, और थोड़ा नेगेटिविटी के जोन में नहीं रहेंगे और बदतमीज़ी वाली टोन में नहीं रहेंगे, क्योंकि बहुत एक्सट्रीम से रिएक्शंस आ जाते हैं कि बहुत ही बेकार थी ये हो, या फिर अच्छी तो बहुत ही अच्छी थी, इससे बड़ा कुछ हो नहीं सकता। थोड़ा न्यूट्रल होकर बैलेंस तरीके से ज़रूर रिप्लाई करिएगा और वो ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है और सही फीडबैक मिलता है, चाहे वो दूसरे फेलो लिसनर्स हों, चाहे वो मेकर्स हों, चाहे कोई भी हों, उनको ठीक तरीके से बात समझ में आती है। ओवर रिएक्शन से थोड़ा चीज़ें ड्रामेटिक ज़रूर हो जाती हैं जो उन समझ में कम आता है। बहरहाल जो भी हिंदी सिनेमा के थोड़े से प्रेमी हैं, जिनको लगता था कि उनके में पोटेंशियल है लेकिन विल नहीं थी, अब विल थोड़ी सी दिख रही है, चेंजेस आ रहे हैं, कुछ अलग अलग तरीके की चीज़ें हमें देखने को मिल रही हैं। हमेशा हमें over the top masala movies नहीं दिखेंगी, अलग अलग मूवीज़ भी दिखेंगी, सस्पेंसफुल भी दिखेंगी, रोमांस भी दिखेंगी, लेकिन उसके अंदर न्यूनेस भी आती हुई हमें दिख रही है। तो हम जल्दी मिलेंगे यार एक और अपडेट के साथ। Don't forget to subscribe the channel. Bye bye.